Om Shanti. आज का डेट 26 जुलाई 2023। आज बाबा ने मीठे बच्चे, बाप से जीवन मुक्ति का वर्षा प्राप्त करने के लिए माया के सर्व बंधनों से मुक्त बनो। यहाँ के जीवन मुक्त ही वह जीवन मुक्ति पद पाते हैं। प्रश्न, इस ज्ञान का बीज अविनाशी है कैसे? उत्तर, इस ज्ञान से सूर्यवंशी और चंद्रवंशी राजधानी स्थापन होती है। वो राजधानी बहुत बड़ी है जो आत्माएं एक बार भी ज्ञान ले लेती है, भल बीच में छोड़कर चली जाए, फिर वो अंत में आ जाएंगे, क्योंकि उन्हें भी राजधानी में आना ही है। जिसमें थोड़ा भी ज्ञान का बीज पड़ा है वो आ जाएंगे, जा नहीं सकता। यह बात ही ज्ञान को अविनाशी सिद्ध करती है। भोलानाथ गीत है, भोलानाथ से निराला कोई नहीं, गौरीनाथ से निराला कोई नहीं। ओम शांति। बच्चे अब भोलानाथ प्राणेश्वर के सम्मुख बैठे हैं और अच्छी रीति जानते हैं कि इस बेहद के मालिक भोलानाथ से हमको फिर से स्वर्ग का वर्षा मिल रहा है। बुद्धि वहाँ चली जाती है। बराबर बाप द्वारा ही हम बाप के घर जाते हैं। बाप बुलाने आए हैं, जैसे साजन सजनी को बुलाने आते हैं। एक साजन आकर सब सजनियों को गोल गोल बनाते हैं। उनका नाम ही है पतित पावन। परंतु बच्चे बाप को भूल जाते, ये भूलना भी ड्रामा के अंदर है। बाप आकर सभी राज समझाते, तुम लखी सितारों की मर्तबा बाप से भी ऊंच है। जैसे बाप ब्रह्मांड का मालिक है, वैसे तुम भी ब्रह्मांड के मालिक हो। तुम भी बोझ बाप के साथ रहने वाले थे, फिर तुम बच्चों को तो पार्ट बजाना ही होता। तुम जानते हो हम वैकुंठनाथ बनने के लिए त्रिलोकीनाथ के पास आए थे। बाप कहते बच्चे तुम भी इस समय त्रिलोकीनाथ हो, तो मैं भी त्रिलोकीनाथ हूँ। फिर तो सतयुग आता है तो उसके साथ उनके नाथ तुम बनते हो, मैं नहीं बनता। मैं आता ही हूँ तुम्हारे आत्मा को रावण के दुखों से छुड़ाने।
रावण से तुम्हें बहुत दुख मिला है। ड्रामा को तो बच्चे समझ गए हैं। इनके 4 युग नहीं बल्कि 5 युग है। 4 है बड़े, एक संगम युग लीप युग है। यह नॉलेज भी बच्चों के ध्यान में होने चाहिए, क्योंकि ज्ञान सागर के तुम बच्चे बने हो। भक्ति मार्ग में उसकी महिमा की जाती है। तुम ज्ञान के सागर, शांति के सागर, यह महिमा फिर वैकुंठनाथ की नहीं होती। उनको फिर कहा जाता सर्वगुण संपन्न, 16 कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी मर्यादा पुरुषोत्तम। इस कलयुग में तो होती नहीं है, तो ज़रूर कोई बनाने वाला आया होगा। तो स्वर्गों के मालिक सिर्फ तुम ही बनती हो। ब्रह्मा विष्णु शंकर जो सूक्ष्म वतनवासी देवताएं हैं उनको भी युगल दिखाते हैं प्रवृत्ति मार्ग दिखाने लिए। तो स्वर्ग भी यहाँ ही होता है। ब्राह्मण वर्ण से तुम देवता वर्ण में आएंगे, फिर क्षत्रिय वर्ण में आएंगे। सयाने बच्चे जो होते हैं वो अच्छी रीति पढ़ाई पर ध्यान देते हैं। अज्ञान काल में बच्चा होता है तो समझते वारिस आया है। तुम भी मम्मा बाबा कहते हो तो वारिस ठहरे ना। जैसे गांधी को बापूजी कहते थे, ये तो भारत में माता पिता बहुतों को कहते, बुजुर्ग को पिताजी कहते, सिर्फ कहने मात्र कह देते हैं। यह तो सभी का बापू होती है ही। प्राणेश्वर अर्थात सभी आत्माओं का ईश्वर बाप है। बाप कहने से वर्षे की खुशी दिल में आती है, वो भासना आती है। तुम बच्चों को भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार भाषना आती है। बराबर बेहद का बाप आकर राजयोग सिखलाते हैं। ब्रह्मा विष्णु शंकर तो राजयोग सिखला ना सके। भगवानुवाचो देवी देवताएं देवी गुण वाले मनुष्य है। परमेश्वर माना गॉड फादर। भारत में भी कहते परमपिता परमात्मा सुप्रीम गॉड फादर। तो बुद्धि ऊपर में चली जाती, क्योंकि जानते हैं फादर ऊपर में रहते हैं। अभी तुम बच्चे समझते हो हम भी वहाँ के रहने वाले हैं। अभी हम उस प्राणेश्वर के सम्मुख बैठे हैं। बाप सम्मुख याद दिलाते हैं तो निश्चय करते हो बराबर यह साधु महात्मा नहीं है, हम माता पिता के सम्मुख बैठे हैं। क्यों उनके बने हैं?
माता पिता से भविष्य 21 जन्मों का वर्षा ले रहे। अगर निश्चय नहीं तो क्यों बैठे हो? कारण चाहिए। बिना पहचान कोई किसी के सम्मुख बैठ ना सके। दुनिया में तो एक दो की पहचान होती है, यो सन्यासी है, यो गवर्नर है। यहाँ यो बाप तो गुप्त है, जबकि समझते हैं परमपिता परमात्मा परमधाम का रहने वाला, फिर उसमें सर्वव्यापी की बात उठती ही नहीं है। आत्मा याद करती है, ओ गॉड फादर, खुद ही परमात्मा होते तो फिर पुकारते किसके लिए? बहुत थोड़ी समझने की बात है, परंतु माया ऐसे बना देती है जो समझते ही नहीं है। जो बात मुख से कहते उस पर फिर विश्वास नहीं करते। माया संशय बुद्धि बना देती है। पुकारते भी है ओ गॉड फादर, फिर कह देते हम ही फादर है तो तब पुकारते क्यों है? फादर अक्षर तो बच्चा ही कहेगा। याद एक को ही करना है। अभी तुम सम्मुख बैठे हो, जानते हो हम परमपिता परमात्मा के बने हैं, उससे वर्षा लेते। अब तो नहीं भूलेंगे ना। बाप कहते बच्चे अशरीरी बनो, पवित्र बनो, मैं तुमको लेने आया हूँ। देवताओं के आगे गाते भी है, मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। देवताओं की महिमा गाते, अपने को नीच पापी समझते। जरूर पहले संपूर्ण निर्विकारी दुनिया थी, उसको स्वर्ग शिवालय कहा जाता था। शिव बाबा का स्थापन किया हुआ स्वर्ग भारतवासी जानते भी है। स्वर्ग होता है, परंतु भारत स्वर्ग था, आदि सनातन देवी देवताएं राज्य करते थे, यह भूले हुए हैं। स्वर्ग मरता है तो कहते, कोई मरता है तो कहते स्वर्ग पधारा, तो स्वर्ग तो होता है सतयुग में, कलयुग में थोड़ी ही होता है। जब अकबर में लिखते हैं स्वर्ग पधारा, तो तुम पूछो स्वर्ग होता कहाँ है? समझते हो परमधाम में परमात्मा के पास गया वही स्वर्ग है। या तो कहते निर्बंधम गया, या फिर कहते ज्योति ज्योत समाया। अक्षर का कितना फर्क है, उसको कहा जाता है ब्रह्म महतत्व। यह अविनाशी तत्व है, इनको महतत्व नहीं कहेंगे। महतत्व वो है ब्रह्म महतत्व ब्रह्मांड, जहाँ हम आत्माएं अंडे मिसल रहती है, बाप भी वहाँ रहती है, उसको परमधाम कहा जाता। बाकी ब्रह्म में कोई लीन नहीं हो सकता। बच्चों को बहुत पॉइंट समझाई जाती है, जबकि सम्मुख बैठे हो भक्त तो भगवान को ढूंढते रहते हैं।
तुम जानते हो भक्ति मार्ग में सबसे जास्ती भक्ति कौन होते हैं, कौन करते हैं? जरूर जो पहले पूज्य थे वही फिर पहले पुजारी भक्त बनते हैं। यह सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो। गाते भी है आप ही पूज्य आप ही पुजारी, परंतु वो समझते हैं कि परमात्मा बाप खुद ही पूज्य पुजारी बनती है। यह तो रॉन्ग है। बाप आकर बच्चों को उच्च महिमा लायक बनाते, परंतु सभी को स्वर्ग की जीवन मुक्ति नहीं मिलेगा। जीवन मुक्ति तो मिलेगा तब जब माया के बंधन से मुक्त होंगे। जीवन मुक्त अर्थात माया के बंधन से मुक्त। ऐसा नहीं कि अभी सतयुग में सभी में आएंगे, ऐसा नहीं कि सभी सतयुग में आ जाएंगे। सतयुग में तो वही आएंगे जो राजयोग सीखते हैं। ज्ञान मार्ग में कितने बंधनों से निकलना पड़ता है। मीरा को कोई इतने बंधन नहीं थे, वो सिर्फ कहती थी श्री कृष्ण से मिलना है इसीलिए पवित्र बनूंगी। तुमको तो श्री कृष्ण से मिलना नहीं है, पुरी में जाना है। यह मीरा थी भक्त शिरोमणि, तुम हो विजय माला शिरोमणि। जो विजय माला पूजी जाती है, भक्तों की माला कोई पूजी नहीं जाती। जो भारत को स्वर्ग बनाती है उन्हों की माला पूजी जाती है। भक्तों तुम बच्चों की माला को पूजते हैं। पहले रुद्रमाला फिर विष्णु की माला बनती। यह कोई नहीं जानते कि माला किसके बनी हुई है, सिर्फ माला सिमरते। अभी तुम भक्तों की माला तो नहीं सिमरेंगे। भक्तों तुम बच्चों की माला सिमरते। तुम जानते हो हमारी विजय माला बन रही है, फिर हम ही खुद पुजारी बन माला फेरेंगे। तुम राज्यों भी करते हो, फिर जाकर सबसे पहले तुम ही माला फेरेंगे। तुमसे ही फिर भक्ति और भी सीखेंगे। तुम भी विश्व को स्वर्ग बनाते हो। बाप राजयोग सिखलाते हैं, जिसको नाम गीता रखा है। धर्मशास्त्रों का नाम तो चाहिए ना। भल ज्ञान प्राय लोप हो जाता है, परंतु शास्त्र तो बनेगा ना। शास्त्र बनाए उसका नाम श्रीमद् भगवत गीता रखा है। भक्ति मार्ग के लिए गीता बनाते, वो गीता कोई ज्ञान मार्ग के लिए नहीं है। कितनी गीताएं सुनाते रहते, ऐसे कभी नहीं कहते कि तुमको राजयोग सिखाता हूँ। कहेंगे भगवान राजयोग सिखा कर गया था। फिर उनके शास्त्र वेद पढ़ते हैं। अब भगवान द्वारा सम्मुख वही गीता सुनकर हम स्वर्गों के मालिक बनते। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को एक ही बार राजयोग सिखलाए सो राजाओं का राजा बनाने आया हूँ। जब तक सद्गति देने वाला न आए तब तक भक्ति मार्ग की महिमा जरूर चलेगी।
जो कल्प पहले आए होंगे वही आकर यह सुनेंगे। ओजोन तो बहुत बनने वाले हैं। सूर्यवंशी चंद्रवंशी बहुत स्थापन हो रही है, तो कितने आएंगे? इसीलिए ज्ञान का विनाश नहीं होता। साहूकार प्रजा, साधारण प्रजा, नौकर चाकर आदि भी चाहिए ना। कितनी बड़ी राजधानी स्थापन होती है। मनुष्य कितनी जानती है कि कैसे सतयुगी राजधानी स्थापन होती है। अगर यह जान जाए तो सुनाए, बाप को भूल ही गए हैं। निराकार शिव भगवानों के बच्चों बदले श्री कृष्ण भगवानों बच्चों लिख दिया है। शिव जयंती के बाद फिर से श्री कृष्ण जयंती आती है, वो है श्री कृष्ण वैकुंठनाथ। यह बेर तुमको वैकुंठनाथ बनाते। श्री कृष्ण को फिर द्वापर में ले गए हैं। कितना भारत के ज्ञान का सुत मुझा दिया हुआ है। जब अच्छी रीति धारण कर नॉलेजफुल बनना है, देखना है हम कितने मार्क्स से पास होते हैं। अभी पास होंगे तो कल्प कल्पांतर होंगे। गृहस्थ व्यवहार में रहते पढ़ना है, ऐसा तो कहा भी होता नहीं। जो बूढ़े बुढ़िया, स्त्री पुरुष, बहू बहू आदि सब आकर पढ़े हैं। शास्त्र भी ऐसे नहीं पढ़ते। माताओं को कहते हैं तुमको शास्त्र पढ़ना नहीं है, पुरुष ही पंडित बन पढ़ते हैं। या देखो कौन कौन पढ़ते, कैसे कैसे बुढ़िया आती, वंडर है ना। गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान पवित्र रहो, राजयोग सीखना है, गॉड फादरली स्टूडेंट बनना। इसका नाम ही है ईश्वरीय ब्रह्मा कुमार कुमारियों का कॉलेज। ईश्वर ब्रह्मा द्वारा पढ़ा रही है। ब्रह्मा कोई विष्णु के नाभि से थोड़ी निकला है, यह तो परमपिता परमात्मा की नाभि ही कहेंगे। बीज रूप तो शिव बाबा है ना, उनसे ब्रह्मा विष्णु शंकर निकले। तीनों का अर्थ ही अलग अलग है। अभी तुम बच्चे समझते बराबर विष्णु को हमेशा लक्ष्मी देते हैं। नर को नर नारायण का मंदिर है तो उनको भी चतुर्भुज बनाते हैं। नारायण होगा तो उनके साथ लक्ष्मी जरूर होगी। नर नारायण नारी लक्ष्मी, नर नारायण को चार भुजा देते हैं। नारायण को अलग, नारी लक्ष्मी को अलग, दो दो भुजा देनी चाहिए। ऐसे कायदे अनुसार मंदिर बनना चाहिए। परंतु बेचारे नर नारायण के मंदिर से कुछ भी समझते नहीं है। नर नारायण के साथ लक्ष्मी देते हैं, दीपमाला में महालक्ष्मी की पूजा करते हैं। माताओं की कितनी महिमा है, जगदम्बा की बड़ी महिमा है। अब अम्बा बड़ी मीठी लगती है क्योंकि कुमारी है, यह अधर है। तो तुम ब्रह्मा को तो कुमारियों का भारत में मान बहुत है, परंतु महत्व को जानते नहीं है। जगदम्बा का बहुत मान है, बाप का इतना नहीं। बाप ने आकर माताओं को ऊंच उठाया तो बहादुर बनना चाहिए, शेर पर सवारी चाहिए, अत्याचार होंगे, परंतु बाप के बने तो धरत परिए धर्म ना छोड़िए, पवित्र बनकर उच्च पद जरूर पाना है। मेरा भी पवित्र बने ना। बाप कुमारियों को कहते हैं, बोलो बोलो हम पवित्र बन वैकुंठ का मालिक बनना चाहती हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिखला दे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बाप की हम रूहानी बच्चों को रूहानी बाप दादाओं को भी याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। सदा रहेंगे हंसते, बनेंगे फरिश्ते, चलेंगे परमधाम सीधे रास्ते से। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर 1 पॉइंट, सच्चा वारिस बनने के लिए सयाना बनना है, पढ़ाई को अच्छी रीति धारण कर नॉलेजफुल बनना है, बाप समान महिमा योग्य बनना है। नंबर 2, विजय माला में शिरोमणि बनने के लिए माया के बंधनों को काटते जाना है, बहुत बहुत बहादुर बन जरूर पवित्र बनना है। वरदान, इच्छाओं रूपी मृग तृष्णा के पीछे भागने के बजाय सच्ची कमाई जमा करने वाले इच्छा मात्रम अविद्या भवो। डिटेल, कोई बच्चे सोचते हैं कि अगर हमारे नाम से लॉटरी निकल आए तो हम जग्गों में लगा दें, लेकिन ऐसा पैसा जग्गों में नहीं लगता है। कोई बार इच्छा स्वयं की होती है और कहते कि लॉटरी आएंगे तो सेवा में करेंगे, लेकिन अब के करोड़पति बनना अर्थात सदा के करोड़ गवाना। इच्छा के पीछे भागना तो ऐसे है जैसे मृग तृष्णा, इसीलिए मृग तृष्णा, इसीलिए सच्ची कमाई जमा करो। हद की इच्छाओं से इच्छा मात्रम अविद्या बनो। स्लोगन है, विघ्नों को विघ्न के बजाय खेल समझकर चलो तो खेल में हंसते गाते पास हो जाएंगे। अच्छा, आज का समान है, मैं इच्छा मात्रम अविद्या आत्मा हूँ। ओम शांति।